हाय दोस्तों, आपका स्वागत है अपने Mithila Indian army YouTube channel में। जैसा कि आप जानते हैं, जो SSC CPO SI 2020 की जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है। तो इसके तहत जो वैकेंसी आई है, जो बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी तैंतालीस सौ आई है, और इस वैकेंसी के बारे में आज हम आपको फुल डिटेल्स बताएंगे। जैसे इसके लिए आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, इसमें दो पेपर होता है, पेपर वन और पेपर टू। तो उस पेपर वन और पेपर टू का सिलेबस क्या है, उसके बाद एग्जामिनेशन फ़ी कितना लगेगा, उसके बाद इस फॉर्म का अप्लाई करने के लिए आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, और इसमें जो एज है वो आपको कितना चाहिए, मिनिमम एज और मैक्सिमम एज, इसमें एज रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं। इसके बाद जो इस ये वैकेंसी है, इसके तहत आप दिल्ली पुलिस में अगर आपको एसआई बनने का सपना है तो इस सीपीओ के तहत आप वो अपने सपने को साकार कर सकते हैं। तो चलिए इस इस वैकेंसी के फुल डिटेल्स आज हम आपको बताते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, SSC CPO sub inspector 2020 की जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है तैंतालीस सौ है, और इसको फॉर्म को आप अप्लाई 10 अगस्त 2022 से कर सकते हैं और लास्ट डेट है इसका 30 अगस्त 2022। और इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए सौ रुपया लगेगा, और एससी एसटी कैंडिडेट एवं फीमेल ऑल उसके लिए जीरो रुपया लगेगा। मिनिमम एज 20 साल है और मैक्सिमम एज 25 साल है। इसमें ओबीसी का ओबीसी को तीन साल का और एससी एसटी का पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको कितना चाहिए एसएससी सीपीओ में फॉर्म डालने के लिए, तो दिल्ली दिल्ली पुलिस एसआई में bachelor degree in any stream of any stream, जैसे बैचलर डिग्री आपके पास किसी भी सब्जेक्ट से होना चाहिए, चाहे आर्ट्स का सब्जेक्ट हो या कॉमर्स का या साइंस का, स्नातक आप पास होनी चाहिए। उसके साथ साथ कंपलसरी है आपके पास ड्राइवरी लाइसेंस भी होनी चाहिए दिल्ली पुलिस एसआई के लिए। और उसके बाद अदर पोस्ट जैसे हो गया bsf, CISF, crpf, ITBP, SSB में अगर एसआई के पोस्ट पर आप अपना कार्य करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास किसी भी सब्जेक्ट से, चाहे वो साइंस हो या कॉमर्स हो या ह्यूमैनिटीज़ का किसी भी सब्जेक्ट है, उससे आपको स्नातक डिग्री होनी चाहिए। और इसके जो तैंतालीस सौ वैकेंसी है उसका टोटल एक्सप्लेनेशन आज आपको बता देते हैं। जैसे S I E X in Delhi police, इसमें ओपन 79 है, उसके बाद जनरल का 79 है, ओबीसी का लिए 42 है, एससी का 24 है और एसटी का 12 है, ईडब्ल्यूएस का 23 है, और total number of post open में 180 है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन के लिए जनरल में जीरो अथी सिक्स है, ओबीसी में थ्री है और एससी में टू है, एसटी में भी टू है, ईडब्ल्यूएस में भी टू है।
और उसके बाद total number of post thirteen है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन एससी के लिए अथी जनरल में सिक्स है, ओबीसी में थ्री है, उसके बाद एससी में वन है और एसटी में भी वन है, ईडब्ल्यूएस में ईडब्ल्यूएस में टू है। उसके बाद इसके बाद टोटल नंबर ऑफ पोस्ट ये मिलाकर ट्वेल्व है। उसके बाद डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए इसके बाद जनरल में ट्वेल्व है, ओबीसी में सिक्स है, एससी में थ्री है, एसटी में भी थ्री है, ईडब्ल्यूएस में भी टू है और total number of post twenty three है। उसके बाद ये जनरल में जो होता है दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर में जनरल में टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो गया वन हंड्रेड थ्री, एक सौ तीन पोस्ट जनरल में हो गया दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए, और ओबीसी के लिए चौवन है और एससी के लिए तीस है दिल्ली पुलिस में सिर्फ, और एसटी के लिए अट्ठारह, ईडब्ल्यूएस के लिए तेईस, और total number of post Delhi police जो एसआई की है वो टू हंड्रेड ट्वेंटी एट है, दो सौ अट्ठाईस सिर्फ दिल्ली पुलिस के लिए आई है इस टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी में से इतना। और उसके बाद बी नंबर में है SI in Delhi police female, और ये मेल के लिए है। उसके बाद फीमेल के लिए, फीमेल के लिए है ओपन में इक्यावन, जनरल में इक्यावन ठो है और ओबीसी का सत्ताईस है, एससी का पंद्रह है, एसटी का आठ है, ईडब्ल्यूएस का ग्यारह है। Total number of vacancy one hundred twelve अर्थात एक सौ बारह है। और उसके बाद सी में आता है S I in central armed force, अर्थात सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जो आर्मी वर्क करती है उसमें भी आप इसके तहत जा सकते हैं। तो पहला हो गया bsf. bsf में मेल के लिए जनरल में एक सौ तैंतीस है, ईडब्ल्यूएस में बीस है, ओबीसी में एक सौ पाँच है, एससी में अंठावन है और एसटी में इक्कीस है। और फीमेल में जनरल में सात ठो है, ईडब्ल्यूएस में एक है, ओबीसी में पाँच है, एससी में थ्री है और एसटी में वन है। और total number of vacancy BSF में तीन सौ तिरपन है। उसके बाद CISF central industrial force में देख लीजिए, मेल में है तैंतीस ठो और ईडब्ल्यूएस में सात है, ओबीसी में इक्कीस है, एससी में ग्यारह है, एसटी में पाँच है। उसके बाद फीमेल में चार ठो जनरल में है, ईडब्ल्यूएस में वन है, ओबीसी में टू है, एससी एसटी में वन है और एसटी में वन है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी छियासी है। उसके बाद crpf में मेल के लिए है जनरल में बारह सौ सत्रह पोस्ट और ईडब्ल्यूएस में तीन सौ एक है, ओबीसी में आठ सौ बारह है, एससी में चार सौ पचास है, एसटी में दो सौ छब्बीस है। और crpf में ही फीमेल के लिए तैंतालीस पोस्ट है जनरल में, दस है ईडब्ल्यूएस के लिए और ओबीसी के लिए उनतीस पोस्ट है और एससी में सोलह है, एसटी में आठ है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो हो गया इकतीस सौ बारह। तो आप जैसा कि देख रहे हैं इस पूरे में सबसे अधिक वैकेंसी जो आई है वो crpf में है, सबसे अधिक पोस्ट। crpf को हम वन नंबर पर डाल लेते हैं। उसके बाद जो वैकेंसी आई है उसके बाद टू नंबर में आ गया bsf, और थ्री नंबर में आ गई, कहाँ गया भाई, थ्री नंबर में आ गया I T B T, और फोर में ये और फाइव में ये हम रख लेते हैं अपना मन से, जैसा नंबरी वाई कर दीजिए जिसमें अधिक वैकेंसी है। और उसके बाद I T B T में आ गया, मेल में है छियासी, छियासठ ठो जनरल में, ई डब्ल्यू एस में चौदह, ओ बी सी में इक्यावन, एस सी में बाईस, एस टी में नौ और फीमेल के लिए बारह है जनरल में, ई डब्ल्यू एस में दो ठो है, ओ बी सी में नाइन है, एस सी में, एस सी में चार है और एस टी में दो है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी एक सौ इक्यानवे है। उसके बाद एस एस बी में मेल में पैंसठ ठो है, अथी जनरल में पैंसठ ठो है, ई डब्ल्यू एस में इक्कीस, ओ बी सी में छप्पन, एस सी में जीरो चार और एस टी में दो ठो है। और इसमें फीमेल के लिए एस एस बी में तीन ठो जनरल, जनरल का है, O B C E W S में एक भी नहीं है, ओ बी सी में एक है, एस सी में दो है, एस टी में भी दो है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दो, दो सौ अट्ठारह है। तो ये पूरा में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो देख लेते हैं, जनरल के लिए जो वैकेंसी आई है, total number of vacancy general के मेल के लिए है पंद्रह सौ चौदह, ई डब्ल्यू एस के लिए तीन सौ तिरसठ, ओ बी सी के लिए दस सौ चौवालीस, एस सी के लिए पाँच सौ पचासी, एस टी के लिए दो सौ पचासी और फीमेल के लिए उनहत्तर ठो जनरल में है, ई डब्ल्यू एस में चौदह ठो, ओ बी सी में छियालीस ठो, एस सी में छब्बीस ठो और एस टी में चार ठो। और जब इसके बाद आता है फिजिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसमें मेल, मेल के लिए जनरल, ओबीसी एवं एसटी के लिए 170 सीएमएस आपकी हाइट होनी चाहिए, चेस्ट आपका नॉर्मल 80 सीएमएस होनी चाहिए और 5 सीएमएस फुलाकर होनी चाहिए। और उसके बाद मेल, मेल में ही एसटी के लिए साढ़े बासठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और 77 सेंटीमीटर नॉर्मल चेस्ट और 5 सेंटीमीटर फुलाकर बिरासी सी एम एस आपकी होनी चाहिए। उसके बाद रनिंग फर्स्ट टाइम में आपको 100 मीटर दौड़ाया जाएगा, जिसके लिए आपको 16 सेकेंड दिया जाएंगे। उसके बाद 1600 मीटर दौड़ाएगा जिसमें 6 मिनट 50 सेकेंड आपको मिलेगा। उसके बाद लॉन्ग जंप आपको तीन दशमलव छः पाँच मीटर का आपको लॉन्ग जंप करना है और हाई जंप 1.2 मीटर का करना है और शॉर्ट पुट आपको 4.5 मीटर का करना है। इसके लिए आपको 3 चांस दिए जाएंगे। और फीमेल में जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और फीमेल में एसटी के लिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर और फीमेल में जो 100 मीटर की रनिंग होगी उसके लिए 18 सेकेंड का समय लड़कियों को दिया जाएगा। और उसके बाद 800 मीटर की रनिंग होगी जिसके लिए 4 मिनट का समय दिया जाएगा। और लॉन्ग जंप 2.7 मीटर का होगा हाई जंप 0.9 मीटर और शूट पुट आपको नहीं करना है, इसके लिए भी लड़कियों को भी तीन चांस गर्ल्स को दिए जाएंगे। उसके बाद इसके लिए जो सिलेबस है इसका, जो SSC CPO का है, पेपर वन का जो सिलेबस है जिसमें चार ठो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे मेनली, जिसमें रीजनिंग, जीके जीएस और करेंट अफेयर भी इसमें होगा, और math, English language and comprehension. इसमें रीजनिंग का पच्चीस ठो क्वेश्चन रहेगा, एक नंबर का दो मार्क्स, तो पचास नंबर का रीजनिंग हो जाएगा। जीके एवं जीएस और करेंट अफेयर भी पचास नंबर का होगा। मैथ, अर्थ और अर्थमेटिक और एडवांस दोनों मिलाकर पचास नंबर का और इंग्लिश भी पचास नंबर का रहेगा। तो ये पेपर वन का होगा, टीयर वन। और उसके बाद टीयर टू, पेपर टू में हो जाएगा आपका, सिर्फ पेपर टू में आपका सिर्फ इंग्लिश पूछा जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज एवं कॉम्प्रिहेंशन, जो दो सौ क्वेश्चन रहेगा और दो सौ मार्क्स का होगा, जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके आपके पास एक नंबर दिए जाएंगे। जो पेपर टू होगा उसके लिए जो आपको समय दिया जाएगा दो घंटे का, और पेपर वन के लिए भी आपके पास दो घंटे का समय होगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं जो SSC CPO है उसने अपना काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसी निकाली है, और इसमें जो आप देख रहे हैं सबसे अधिक वैकेंसी SSC CPO में जो आई है crpf में आई है, और crpf के बाद जो सबसे अधिक वैकेंसी है वो bsf में है, bsf के बाद एसएसबी में है, और एसएसबी के बाद जो आई है तो आईटीबीपी में है, और सबसे कम सीआईएसएफ में है। तो आप देख लें अपने अनुरूप आप फॉर्म डाल दीजिएगा। और ये ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, तो आप अगर भारत में जन्मे हैं, इसके बाद इस फॉर्म को आप अगर नेपाल या भूटान जैसे देश से भी अगर बिलोंग करते हैं तो वहाँ के नागरिक भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत।